खबर सीमल वाड़ा से गौ सेवा से शारीरिक और मानसिक तनाव को खत्म करने की ताकत गौ परियावरन और अध्यात्म चेतना पद्यात्रा का बांसिया में भविस्वागत बासिया में गौव परियावरन और अध्यात्म चेतना पद्यात्रा का रविवार सुबह मंगल प्रवीश होने पर भविस्वागत किया गया ग्रावनों ने ढोल बचाते हुए किया स्वागत राजपूत रावला परिसर में गौव कथा का आयूजन हुआ कथा मर्मगिव सुरेश गौपाल महराज ने नौ माता की महिमा का बखान करते हुए कहा गौमाता की सेवा करने से एंएग प्रकार की बिमारियों से छटकारा, कर्स की मुक्ति, पुतर प्राप्ति, संसकारवान संतान प्राप्ति, वस्तु दोश निवारन कि आ जा सकता है महराज ने बताया कि गौमुद्र में शाक्षात गंगा मा और गोबर में मा लक्षमी का वास होता है गौमाता साधारन पशु नहीं है, साक्षात भगवती है गौमाता की सेवा करने से वैकुंड गौवेला में जगह मिलती है गौमाता की सेवा नहीं करने पर गौशाला का वरोध करने पर नरक की जिन्दगी जीता है आधिवासी समाज को हिंदु धर्म से अलग करने की साजिश रची गई है महराज ने बताया चेतना पदयात्रा का राजस्थान का अंधिम पड़ाव चल रहा है जिसके बाद वो पदयात्रा गुजरात प्रस्थान होगी चार सितंबर से साथ सितंबर तक बीची वाड़ा में गौक अथा का आयोजन होगा इस मौके पर ठाकुर वीर भद्र सिंग चोहान, लक्षमन सिंग चोहान समेश श्रधालू मौचूद रहे परम करुणा में काई माता जी की सेवा अवश्य करनी जाईए केवल हलका पुलका भलाहार और एक समय रात्री को सोते समय एक गिलास काई माता जी का दूद करता गौमा की आरती उतानू खबर भारत वाश के लिए सीमल वाडा डूंगरपूर राजस्थान से गुर्वन्त कलाल के रिपोर्ट अपने शहर अपने प्रदेश की ताजा खबरों के लिए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, पहला इकन दबाना न भूल, क्योंकि हबर हमारी पैसला जनतंत्र का